नमस्ते दोस्तों, आज का डेट है 17 फरवरी 2024 और अभी हम डिस्कस करेंगे द हिंदू के कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स। तो आज के द हिंदू के न्यूज़पेपर में कुछ ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है, लगातार जो है वो ईडी के द्वारा जो छापे मारे जा रहे हैं, नोटिस भेजे जा रहे हैं विपक्षी पार्टियों को, उसका न्यूज है। और उसके बाद जो हम लोगों ने कल डिस्कस किया था, यही सारे न्यूज आज न्यूज़पेपर के फ्रंट पेज में है, ठीक है। उसके बाद ज़्यादा कुछ आज महत्वपूर्ण नहीं है, एक बस है हिमाचल प्रदेश का एक न्यूज है जिसमें सिंपली कहा जाता है कि इस बार जो है वो ज़्यादा सर्दी नहीं पड़ी, वहाँ पे बर्फबारी नहीं हुई, उसके कारण जो है वो पर्यटक उतने संख्या में नहीं आ पाए। फिर भी जो है वो हिमाचल प्रदेश का जीडीपी ग्रोथ देखा गया लगभग 7.4%। तो ये एक बस छोटा सा महत्वपूर्ण खबर था और कुछ भी नहीं था द हिंदू में, ठीक है। जहाँ तक कि एडिटोरियल की बात करें तो पहला जो आर्टिकल था जिसमें रिसर्च को बढ़ावा देने की बात की गई है, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा ड्रग के क्षेत्र में हम लोग अपना विकास कर सके, ठीक है। उसके बाद इलेक्टोरल बॉन्ड जो है वो रद्द कर दिया गया है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, तो ये भी हम लोगों ने विस्तार से पढ़ लिया है, ठीक है। उसके बाद अगला आर्टिकल जो था, इनकम टैक्स के द्वारा लगातार जो है वो कांग्रेस के अकाउंट की छानबीन की जा रही है, ठीक है। तो यही सारे आर्टिकल थे, इसलिए आज हम लोग डिस्कस करेंगे जो इस वीक में कुछ महत्वपूर्ण जो आर्ट एंड कल्चर से रिलेटेड लोकेशन हो गया या फिर कोई फेस्टिवल हो गया साउथ इंडिया का, उसको डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। एक स्वाति प्रोग्राम क्या होता है महिलाओं को उत्थान के लिए, खास के साइंस एंड टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में, तो उसको डिस्कस कर लेंगे। उसके बाद सबसे महत्वपूर्ण जो आर्टिकल है RPA Act 1950 और 1951, दोनों को हम लोग अच्छे तरीके से डिस्कस कर रहे हैं, क्योंकि अभी आप लोग जानते हैं कि लोकसभा का चुनाव बहुत ही नजदीक है, 2024 में जो है वो लोकसभा का चुनाव होने वाला है, इसी के लिए RPA Act बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है, ठीक है। उसके बाद किसी और दिन जो है आरटीआई एक्ट भी हम लोग डिस्कस कर लेंगे, क्योंकि राइट टू इन्फॉर्मेशन के कारण ही अभी जो है वो इलेक्टोरल बॉन्ड को कैंसिल किया गया है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, तो ये भी इंपॉर्टेंट हो जाता है, इसलिए एक और दिन जो है वो राइट टू इन्फॉर्मेशन को भी हम लोग विस्तार से डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। तो यही चीजें आज हम लोग लेक्चर में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहला जो आर्टिकल है होरी हब्बा क्या होता है, ठीक है। तो कर्नाटक के शिवमोगा जिले में वार्षिक होरी हब्बा बैल दौड़ एक कार्यक्रम चलता है, ठीक है, जो वर्ष में एक बार होता है। होरी हब्बा बैलों को दौड़ाया जाता है इस तरह से, बैलों को सजाकर, इस तरह से बैलों को सजाकर भीड़ में, ठीक है, दौड़ाया जाता है। और अभी हाल ही का घटना देखा गया है कि अलग-अलग दो घटनाओं में दो व्यक्तियों की मौत हो गई थी इसी भगदड़ में, ठीक है, इसी खेल के कारण। तो होरी हब्बा, जिसे हट्टी हब्बा या फिर कोबारी होरी प्रतियोगिता के नाम से जाना जाता है, यह एक ग्रामीण खेल है जिसमें प्रशिक्षित बैलों और मवेशियों को भीड़ के बीच में दौड़ाया जाता है, ठीक है। भीड़ के बीच में इन मवेशियों को सजा धजा कर दौड़ाया जाता है और पकड़ने वाले जो भी लोग मवेशियों को रोकने में कामयाब हो जाते हैं, नियंत्रित करने में कामयाब हो जाते हैं, उनको नगद पुरस्कार दिया जाता है या फिर खोपरा या फिर उपहार सामग्री के रूप में पुरस्कृत किया जाता है, ठीक है। और होरी हब्बा जो होता है वो आमतौर पर दीपावली और मकर संक्रांति के त्योहार के बीच कटाई के मौसम के दौरान आयोजित किया जाता है। तो ये महत्वपूर्ण हो गया। उसके बाद कर्नाटका से रिलेटेड है, ये भी याद रखिएगा। उसके बाद किस पर्व के उपलक्ष्य पे यह मनाया जाता है, तो दीपावली और संक्रांति त्योहार के बीच के कटाई के मौसम में, ठीक है, उसी को होरी हब्बा कहते हैं। उसके बाद अगला जो है स्वाति प्रोग्राम। स्वाति प्रोग्राम को ही कहा जाता है science for women a technology and innovation portal, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो विज्ञान में लड़कियों और महिलाओं के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस पर भारत की विज्ञान अकादमियों का प्रतिनिधित्व करने वाले एक पैनल द्वारा, ठीक है, भारत की विज्ञान अकादमियों द्वारा प्रतिनिधित्व करने वाले एक पैनल द्वारा जो है वो स्वाति, इसी को कहा जाता है science for women a technology and innovation portal, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। तो इसी के नाम पे ये नई इनिशिएटिव शुरू की गई है और मुख्यतः स्वाति जो इनिशिएटिव शुरू की गई है ये राष्ट्रीय पादप जीनोम अनुसंधान संस्थान, उसी को कहा जाता है national institute of plant genome research, उसी को एन आई पी जी आर कहा जाता है। तो इसका जो मुख्यालय है नई दिल्ली द्वारा विकसित किया गया है, होस्ट किया गया है और रखरखाव किया गया है स्वाति प्रोग्राम का, स्वाति इनिशिएटिव का, ठीक है। इस पोर्टल का जो मुख्य लक्ष्य है देश भर में विज्ञान में महिलाओं का एक व्यापक डेटाबेस तैयार करना कि कितनी महिलाएं, कितनी संख्या में जो महिलाएं हैं वो साइंस के क्षेत्र में अपना योगदान दे रही है। तो यह स्वीकार करते हुए कि विज्ञान में जो है वो लैंगिक समानता केवल महिलाओं का मुद्दा नहीं है, बल्कि सरकार भी चाहती है, ठीक है, विभिन्न प्रकार के डिपार्टमेंट चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा लैंगिक समानता सुनिश्चित किया जा सके साइंस के क्षेत्र में, ठीक है। तो स्वाति फर्म में गैर पुरुष लिंगों, ठीक है, जो मेल नहीं है, ठीक है, चाहे वो फीमेल हो, ट्रांसजेंडर हो, और भी जितने होते हैं गैर मेल समुदाय के, उनको शामिल करके और अंतर अकादमी पैनल की विविध संरचना को विज्ञान में लैंगिक असमानता को दूर करने की दिशा में सकारात्मक कदम के रूप में देखा जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ वुमेन के एम्पावरमेंट की बात की नहीं की जाती है, नॉन मेल, ठीक है, जितने भी गैर पुरुष लिंग के हैं उन सभी को यहाँ पे एम्पावर करने की बात की गई है, ठीक है। अब देख लेते हैं, ये टॉपिक है प्लास्टिक क्रेडिट्स बॉन्ड, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो प्लास्टिक क्रेडिट बॉन्ड जो है वो वर्ल्ड बैंक और सिटी द्वारा लगभग 100 मिलियन डॉलर के खर्च करके किया गया है। तो ये जो बॉन्ड है, bond will fund recycling project in Ghana and Indonesia that generate offset credit, इसी के लिए जो है वो प्लास्टिक क्रेडिट बॉन्ड शुरू किया गया है। तो ये जो सिटी होता है, सिटी सीमा पार क्रॉस बॉर्डर एक कंट्री से दूसरे कंट्री की जरूरतों वाले संस्थानों के लिए एक प्रमुख बैंकिंग भागीदार है, ठीक है।
बैंकिंग भागीदार है और धन प्रबंधन में एक वैश्विक नेता और संयुक्त राज्य अमेरिका के अपने घरेलू बाजारों में एक मूल्यवान व्यक्तिगत बैंक है। तो सिटी लगभग 160 देशों और न्याय क्षेत्रों में कारोबार करती है। लगभग 160 देशों में ये जो है सिटी वो कारोबार करती है। निगमों, सरकारों, निवेशकों, संस्थानों और व्यक्तियों को वित्तीय उत्पादों और सेवाओं की एक विस्तृत श्रृंखला भी प्रदान करती है। ठीक है, एक बात और याद रखिएगा कि इस लेक्चर के लास्ट में हम लोग पाँच एमसीक्यू डिस्कस करेंगे जो कि है current affairs से, इसलिए इस वीडियो को पूरा देखिएगा। ठीक है, और मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो इसको हम लोग विस्तार से पढ़ लेते हैं। प्लास्टिक क्रेडिट बॉन्ड, ठीक है, प्लास्टिक क्रेडिट बॉन्ड जो है वो विश्व बैंक और सिटी ने प्लास्टिक कचरे को संबोधित करने के उद्देश्य से लगभग 100 मिलियन डॉलर का बॉन्ड लॉन्च करने का सहयोग किया है। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग जान लेंगे बॉन्ड और पीसीबी होता क्या है, मतलब कि प्लास्टिक क्रेडिट बॉन्ड क्या होता है। तो बॉन्ड सिंपली होता है एक वित्तीय साधन है जो एक निवेशक द्वारा उधारकर्ता, आमतौर पर एक सरकार या निगमों को दिए गए ऋण का प्रतिनिधित्व करता है। ठीक है, ये सिंपली जो है लोन उपलब्ध कराने के लिए किया जाता है। ठीक है, उसी को बॉन्ड कहा जाता है। और उसी के बदले में उधारकर्ता जो उधार लेते हैं लोन, समय समय पर ब्याज का भुगतान करते हैं। ठीक है, जैसे मान लीजिए मैं जिस तरह से एक बॉन्ड जारी किया सौ रुपए का, राम और श्याम है, तो श्याम को अगर राम ने सौ रुपए का बॉन्ड दिया तो फिर श्याम जो है वो राम को अगर मान लीजिए इस पर दस परसेंट इंटरेस्ट निर्धारित किया गया है तो वो अगले माह से दस परसेंट हर माह उसको ब्याज देगा। ठीक है, तो इसी का बात किया जा रहा है कि उधारकर्ता समय समय पर ब्याज का भुगतान करने और जब मैच्योरिटी हो जाएगी परिपक्वता पर मूल राशि वापस करने के लिए सहमत होता है। ठीक है, जैसे कि 12 महीने के लिए अगर सौ रुपया उधार लिया है तो ये तो दस दस रुपये देता ही जाएगा, उसके बाद जब 12 महीने हो जाएगा तो उसको सौ रुपया का मूल राशि जो है उसको भी वापस कर देगा, उसी का बात कहा जा रहा है। तो यहाँ पे मेनली जो है जो भी उधार देता है, जो भी लोन देता है, तो उसको भी इंटरेस्ट के रूप में फायदे होते हैं। ठीक है, तो प्लास्टिक क्रेडिट बॉन्ड को घाना और इंडोनेशिया में कचरे से, ये ध्यान रखिएगा, तो प्लास्टिक क्रेडिट बॉन्ड जो है मेनली घाना और इंडोनेशिया देशों में कचरे से निपटने के लिए लाया गया है। ठीक है, और प्लास्टिक संग्रह और रिसाइकलिंग प्रोजेक्ट है उसको बेहतर करने के लिए, तो रिसाइकलिंग, पुनर्भुगतान प्लास्टिक और कार्बन ऑफसेट क्रेडिट की बिक्री से प्रभावित होता है। तो निवेशकों को विश्व बैंक द्वारा गारंटीकृत सात साल की अवधि के अंत में एक पॉइंट पचहत्तर परसेंट में न्यूनतम ब्याज भुगतान के साथ अपना मूलधन वापस किया जाए। ठीक है, तो यहाँ पे सात वर्षों का जो मैच्योरिटी पीरियड दिया गया, उसके बाद जितने भी लोग ये बॉन्ड खरीदेंगे, ठीक है, जितने भी लोग जो है वो वर्ल्ड बैंक को पैसा देंगे, उसको सात वर्षों में उसका मूलधन दे दिया जाएगा और उसी बीच जो मंथली अगर निर्धारित किया गया है या एनुअली निर्धारित किया गया है तो 1.74% उसको ब्याज भी दिया जाएगा वर्ल्ड बैंक के द्वारा, ठीक है। ये इनिशिएटिव मेनली जो है वो प्लास्टिक को कम करने के लिए, उसको रिसाइकिल करने के लिए ही, नए नए प्रोजेक्ट को बेहतर करने के लिए, खास कि ये जो लीस्ट डेवलपिंग कंट्रीज हैं, घाना हो गया या इंडोनेशिया हो गया, वहाँ पे प्लास्टिक के बेहतर प्रबंधन के लिए ही प्लास्टिक क्रेडिट बॉन्ड को लाया गया है। तो यह जो इनिशिएटिव है वो उभरते कार्बन क्रेडिट बाजार में और वृद्धि का संकेत देता है। प्लास्टिक बॉन्ड जो है वो पिछले परिणाम बॉन्डों का अनुसरण करता है, जिसमें अफ्रीका में वन्य जीव संरक्षण के लिए राइनो बॉन्ड, ऐसा पहले भी बॉन्ड लाया जा चुका है वन्य जीव संरक्षण के लिए, तो प्लास्टिक को प्रबंधित करने के लिए भी लाया जा सकता है, ठीक है। और वियतनाम में भी जल शोधन परियोजना के लिए उत्सर्जन में कमी से जुड़ा जो है बॉन्ड लाया गया था, ठीक है। तो ये भी चीजें एग्जाम्पल में लिख सकते हैं। राइनो बॉन्ड लाया गया था वन्य जीव के संरक्षण के लिए, उसके जल शोधन से संबंधित भी एक बॉन्ड लाया गया था जो, जो कार्बन इमिशन है उसको भी कम करने में योगदान किया था वियतनाम में खासकर। इसलिए उसी के तर्ज पे जो है वर्तमान समय में इंडोनेशिया और घाना में वर्ल्ड बैंक और सिटी के संयुक्त सहयोग से प्लास्टिक क्रेडिट बॉन्ड जो लाया गया है, लगभग 100 मिलियन डॉलर को यहाँ पे इन्वेस्ट किया गया है, ठीक है, जिससे बेहतर तरीके से प्लास्टिक को रिसाइकल और प्रबंधित किया जा सके। अब आ जाते हैं जो आज का हमारा मुख्य टॉपिक है, RPA act, representation of people act 1950 और 1951, ठीक है। तो सबसे पहले देख लेते हैं RPA Act होता क्या है। तो संविधान जो है वो संसद और राज्य विधानमंडलों के चुनाव से संबंधित सभी मामलों में प्रावधान करने की अनुमति देता है, ठीक है। चुनाव से संबंधित सभी मामलों में प्रावधान करने की अनुमति देता है संसद और राज्य विधानमंडल को। तो इस शक्ति का प्रयोग करते हुए संसद ने लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम 1950 और लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम 1951 जैसे कानून बनाए, ठीक है। तो अब देख लेते हैं लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम 1950, RPA Act 1950 या रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट 1950। तो लोकसभा और राज्य के विधानमंडलों में चुनाव के उद्देश्य से सीटों के आवंटन, ठीक है, और निर्वाचन क्षेत्रों के परिसीमन, ठीक है, इसी का लगातार बात किया जा रहा है कि अभी जो है परिसीमन अगला जो होगा वो लगभग अभी वर्तमान समय में जो जनगणना होगी उसके बाद ही 2026 में होने की उम्मीद है, ठीक है। तो इन निर्वाचन क्षेत्रों के परिसीमन ऐसे चुनाव जैसे कि लगातार हर 10 वर्षों में जनगणना कराने की बात की जाती है, क्योंकि देखा जाता है कि किस क्षेत्र में जनसंख्या वृद्धि हुई है या कम हुई है, तो उसी तरह से जो संसद में रिप्रेजेंटेशन है, प्रतिनिधित्व है, उसको संतुलित करने के लिए ही मेनली सीटों का आवंटन और परिसीमन, निर्वाचन क्षेत्रों के परिसीमन किए जाते हैं। तो ऐसे चुनाव में जो है वो मतदाताओं की योग्यताओं, मतदाता सूची को तैयार करने, तो ये ध्यान रखिएगा, ये सारे चीज जो है वो चुनाव से पहले का है, ठीक है। जैसे कि मतदाताओं की योग्यता तय किया जाता है, मतदाता सूची को तैयार कराया जाता है, तरीके का प्रावधान करने के लिए एक अधिनियम, जैसे राज्यों की परिषद में केंद्र शासित प्रदेशों के प्रतिनिधित्व द्वारा भरी जाने वाली सीटें और उससे जुड़े मामले भी होते हैं, ठीक है। तो जो RPA act 1950 है उसमें क्या-क्या दिए जाते हैं, तो मतदाताओं की योग्यता याद रखेगा, मतदाता सूची तैयार करने के लिए, उसके बाद निर्वाचन क्षेत्र का परिसीमन, ये सारे चीज जो है कार्यक्रम वो चुनाव से पहले के होते हैं, ठीक है। और संसद और राज्य विधानमंडलों में सीटों का आवंटन। अब देख लेते हैं इसकी मुख्य विशेषताएं क्या है RPA act 1950 की। तो प्रमुख प्रावधान जो है वो निर्वाचन क्षेत्रों के परिसीमन के लिए प्रक्रिया निर्धारित करना, ठीक है, निर्वाचन क्षेत्रों के परिसीमन के लिए। उसके बाद लोकसभा और राज्यों की विधानसभाओं और विधान परिषदों में सीटों के आवंटन का प्रावधान किया जाता है। मतदाता सूची तैयार करने की प्रक्रिया और सीट भरने की प्रक्रिया निर्धारित करता है, मतदाताओं की योग्यता निर्धारित करता है, जो हम लोग दो तीन बार अभी तक पढ़ चुके हैं, ठीक है। उसके बाद निर्वाचन क्षेत्रों का परिसीमन कैसे किया जाता है, तो भारत के राष्ट्रपति को इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया से परामर्श करने के बाद ही निर्वाचन क्षेत्रों के परिसीमन आदेशों में संशोधन करने की शक्ति है। यहाँ पर याद रखिएगा कि भारत के राष्ट्रपति को चुनाव आयोग से परामर्श करने के बाद ही निर्वाचन क्षेत्रों के परिसीमन के आदेशों में संशोधन करने की शक्ति प्रदान की गई है, ठीक है। और लोकसभा में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए सीटों का आरक्षण भी सुनिश्चित किया जाता है। उसके बाद इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के पास मेघालय, मिजोरम, नागालैंड और त्रिपुरा राज्यों में अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित निर्वाचन क्षेत्रों को निर्धारित करने की भी शक्ति है। यहाँ पे इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को, ठीक है, तो नाम याद रखिएगा, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड और त्रिपुरा। अब सीटों का आवंटन कैसे होता है, जहां तक संभव हो प्रत्येक राज्य को जनगणना के आंकड़ों के अनुसार उनकी जनसंख्या के अनुपात में लोकसभा में प्रतिनिधित्व मिलता है, ठीक है, उनकी जनसंख्या के आधार पे। इसी पे अभी लगातार विवाद हो रहा है। अभी जो सोलहवां फाइनेंस कमीशन आने वाला है उस पर भी लगातार विवाद हो रहा है। साउथ के जो हमारे स्टेट्स हैं वो कहीं ना कहीं नाखुश हैं कि जनसंख्या के आधार पे जो लोकसभा में प्रतिनिधित्व मिल रहा है वो कहीं ना कहीं अव्यवहारिक है, ठीक है। अब मतदाता सूची कैसे तय किया जाता है, तो 1950 का अधिनियम जो है वो मतदाता सूची में उन व्यक्तियों के पंजीकरण की अनुमति देता है जो सामान्य रूप से निर्वाचन क्षेत्र के निवासी हैं और निम्नलिखित धारणा करने वाले व्यक्ति हैं, जैसे सेवा योग्यता, जैसे सशस्त्र बलों का सदस्य हो, किसी राज्य के सशस्त्र पुलिस बल का सदस्य हो, राज्य के बाहर सेवारत या फिर भारत के बाहर तैनात केंद्र सरकार के कर्मचारी हो, ठीक है। उसके बाद भारत में कुछ कार्यालयों की घोषणा जो है वो राष्ट्रपति द्वारा इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के परामर्श से की जाती है, ठीक है। भारत में कुछ कार्यालयों की जो घोषणा होती है वो राष्ट्रपति द्वारा इलेक्शन कमीशन के परामर्श पर ही की जाती है। ऐसे व्यक्तियों की पत्नियां भी संभवतः भारत में रहने वाली मानी जाती है। पत्नी शब्द को पति पत्नी से बदलकर कुछ प्रावधानों को लिंग तटस्थ बनाने का भी प्रस्ताव है, ठीक है। उसमें आगे कहा जाता है कि चुनाव अधिकारी कौन-कौन से नियुक्त किए जाते हैं चुनाव के समय, तो मुख्य निर्वाचन अधिकारी जो होता है चीफ इलेक्शन ऑफिसर। तो प्रत्येक राज्य में या फिर केंद्र शासित प्रदेश में चुनाव कार्य की निगरानी के लिए राज्य सरकार के परामर्श से, ठीक है, यहाँ पे राज्य सरकार के परामर्श से इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया द्वारा नामित या नामांकित एक सीईओ, ठीक है, चीफ इलेक्शन ऑफिसर। तो सीईओ जो होता है वो राज्य सरकार के परामर्श से राज्य के एक अधिकारी को जिला चुनाव अधिकारी के रूप में नामित करता है, डीईओ। ये ध्यान रखिएगा, सीईओ जो होता है वो election commission of India plus state government दोनों के संयुक्त विचार के बाद ही चीफ इलेक्शन ऑफिसर को लाया जाता है। उसके बाद इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया और राज्य सरकार के परामर्श से राज्य के ही, ठीक है, जो राज्य सरकार के अंडर कार्य कर रहे हैं, राज्य के ही एक अधिकारी को जिला चुनाव अधिकारी, उसी को डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन ऑफिसर भी कहा जाता है। तो डीईओ और सीईओ के समग्र अधीक्षण और नियंत्रण के तहत ही चुनाव प्रक्रिया का पूरा का पूरा कार्यभार देखा जाता है। उसके बाद निर्वाचक रजिस्ट्रीकरण अधिकारी, उसी को कहा जाता है ईआरओ, ठीक है, मतलब कि इलेक्शन रजिस्ट्रेशन ऑफिसर। तो ईआरओ जो होता है वो प्रत्येक निर्वाचन क्षेत्र के लिए मतदाता सूची तैयार करने के लिए जिम्मेदार होता है और मतदाता सूची के अपडेशन, ठीक है, अद्यतन के दौरान ईआरओ, ठीक है, जो कि रजिस्ट्रेशन के लिए जिम्मेदार होता है, ठीक है, तो ईआरओ के आदेश के खिलाफ अपील अब जिला स्टेट के पास किया जाता है, ठीक है। यहाँ पे अगर कोई समस्या होता है, यहाँ पे अगर कोई समस्या होती है तो जिला मजिस्ट्रेट के पास ईआरओ के विरुद्ध अपील भी किया जा सकता है। उसके बाद आरओ, रिटर्निंग ऑफिसर, आरओ एक निर्वाचन क्षेत्र में चुनाव के संचालन, ये देख सकते हैं आरओ का कार्य जो होता है वो चुनाव के संचालन, चुनाव जब शुरू हो जाता है उसी समय आरओ बनाया जाता है, ठीक है। आरओ एक निर्वाचन क्षेत्र में चुनाव के संचालन के लिए जिम्मेदार होता है और एक निर्वाचित उम्मीदवार को वापस लौटाता है, ठीक है। तो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया और राज्य सरकार के परामर्श से सरकार या स्थानीय प्राधिकरण के एक अधिकारी को, ठीक है, जो राज्य सरकार के अंडर कार्य कर रहा है या फिर केंद्र सरकार के अंडर कार्य कर रहा है किसी राज्य में जहाँ पे चुनाव होने वाला है, तो उन्हीं में से चयनित किया जाता है आरओ को, ठीक है। तो उसी के रूप में आरओ के रूप में नामित या फिर चयनित होते हैं।
अब नियम बनाने की शक्तियां किसके पास है? तो अधिनियम के तहत जो है वो नियम बनाने की शक्ति केंद्र सरकार को प्रदान की गई है, जो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के परामर्श से इस शक्ति का प्रयोग कर सकता है। और सिविल न्यायालयों को मतदाता सूची के पुनरीक्षण के संबंध में ईआरओ जो रजिस्ट्रेशन करने के लिए जिम्मेदार अधिकारी होता है कि किसी भी कार्रवाई की वैधता पर सवाल उठाने से भी रोक सकता है, ठीक है, यहाँ पे सवाल नहीं उठाया जा सकता है। उसके बाद मतदाता के लिए क्या अधिकार है? तो 2010 में विदेश में रहने वाले भारतीय नागरिकों को भी मतदान का अधिकार दिया गया 2010 में, ठीक है। अब इसमें देख लेते हैं कुछ अन्य शेड्यूल। तो RPA act 1950 के कुछ शेड्यूल, जैसे पहला शेड्यूल जो है ये ध्यान रखिएगा, कभी इससे भी मैच द फॉलोइंग आ सकता है क्योंकि ये ज़्यादा लाइमलाइट में नहीं होता है ये टॉपिक, ठीक है। तो पहली अनुसूची जो है वो लोकसभा में सीटों के आवंटन के लिए दी गई है। दूसरी अनुसूची जो है वो विधानसभा में सीटों की कुल संख्या के लिए दी गई है। तीसरी अनुसूची जो दी गई है विधान परिषद में सीटों के आवंटन के लिए, और चौथी अनुसूची जो दी गई है वो विधान परिषद के चुनाव के प्रयोजन के लिए स्थानीय प्राधिकारी के लिए प्रावधान किए गए। तो ध्यान रखिएगा, पहला जो है वो लोकसभा, दूसरा जो है वो विधानसभा, ठीक है, के कुल संख्या, उसके बाद तीसरा जो है वो विधान परिषद, और चौथा जो है वो विधान परिषद के चुनाव के प्रयोजन के लिए स्थानीय प्राधिकारी को नियुक्त करने के लिए दिया गया है। अब देख लेते हैं हमारा RPA act 1950 खत्म हो गया। अब 1951 की कुछ मुख्य विशेषताएं देख लेते हैं। तो लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन जो है वो भारत की संसद का एक अधिनियम है जो संसद के सदन और प्रत्येक राज्य के विधानमंडल के सदनों या फिर सदनों के चुनाव के संचालन, उन सदनों की सदस्यता के लिए योग्यता और अयोग्यता प्रदान करता है, ठीक है। तो ऐसे चुनाव में या उसके संबंध में भ्रष्ट आचरण और अन्य अपराध तथा ऐसे चुनाव के संबंध में या उनके संबंध में उत्पन्न होने वाले संदेहों और विवादों का भी निर्णय दिया जाता है। तो देख लीजिए उन्नीस सौ इक्यावन का जो है RPA act, उसमें भ्रष्ट आचरण, अन्य अपराध, चुनाव से संबंधित जो भी संदेह विवाद होते हैं उत्पन्न, इसी अधिनियम के तहत निपटाया जाता है। इसे कानून मंत्री डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने संसद में पेश किया था। यह अधिनियम पहले आम चुनाव से पहले भारत के संविधान के अनुच्छेद 327, तो ये ध्यान रखिएगा RPA act उन्नीस सौ इक्यावन जो है वो आर्टिकल 327 में आया है, ठीक है। और यह पहले आम चुनाव से पहले ही भारतीय संविधान के अनुच्छेद 327 के तहत अंतिम संसद द्वारा अधिनियमित किया गया था, ठीक है। अब देख लेते हैं कि RPA act 1951 के तहत क्या-क्या चीजें मुख्य हैं। जैसे मुख्य बिंदु में चुनाव कराने के लिए प्रशासनिक मशीनरियां, ये सिर्फ और सिर्फ ये ध्यान रखिएगा, पहला जो था वो चुनाव से पहले था, ठीक है, 1950 का जो था, और 1951 जो है वो सिंपली चुनाव के दिन का है, ठीक है, जिस दिन चुनाव होता है या उसके बाद का, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा। तो चुनाव कराने के लिए प्रशासनिक मशीनरी, चुनाव का वास्तविक संचालन, राजनीतिक दलों का पंजीकरण, मतदान, चुनावी अपराध, चुनावी विवाद, उपचुनाव, ठीक है। ये जैसे मान लीजिए कहीं भी चुनाव अगर रद्द होता है, धोखाधड़ी हो जाता है, तो उसके बाद ही फिर से उपचुनाव कराया जाता है। अब देख लेते हैं RPA act 1951 का क्या-क्या प्रावधान है। तो संसद के सदनों और प्रत्येक राज्य के विधानमंडलों के सदनों या फिर सदनों के चुनाव का संचालन करता है। चुनाव के संचालन के लिए प्रशासनिक मशीनरी की संरचना का विवरण करता है और उन सदनों की सदस्यता के लिए योग्यता एवं अयोग्यता को भी निर्धारित करता है, ठीक है, चाहे वो लोकसभा हो या फिर विधानसभा हो, ठीक है, उन सभी सदस्यों की योग्यता और अयोग्यता के लिए प्रावधान भी बनाता है। ऐसे चुनावों में या उनके संबंध में भ्रष्ट आचरण, अन्य अपराध से संबंधित भी जो मामले हैं उसको भी निपटान करता है RPA act 1951 के द्वारा। तो लोकसभा की सदस्यता के लिए योग्यता क्या है? तो अधिनियम के अनुसार ये जो RPA act 1951 है उसी अधिनियम के अनुसार कोई व्यक्ति लोकसभा में सीट भरने के लिए चुने जाने के लिए तब तक योग्य नहीं होगा जब तक वह किसी भी राज्य की किसी भी अनुसूचित जाति का सदस्य है और किसी भी संसदीय निर्वाचन क्षेत्र के लिए निर्वाचक है, किसी राज्य में अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित सीट के मामले में, ठीक है, ऐसा सिर्फ और सिर्फ आरक्षित सीट के मामले में होता है। वह किसी भी राज्य की किसी अनुसूचित जनजाति का सदस्य है और अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित सीट के मामले में किसी भी संसदीय निर्वाचन क्षेत्र के लिए निर्वाचक है, ठीक है। तो ये सारी चीजें जो है योग्य नहीं है। वह किसी भी संसदीय निर्वाचन क्षेत्र के लिए निर्वाचक है किसी अन्य सीट के मामले में, ठीक है। तो इस कारण से यहाँ पे योग्य नहीं होता है। मान लीजिए बहुत बार क्या होता है, कुछ सीट जो होते हैं वो एससी के लिए रिजर्व होते हैं, एसटी के लिए रिजर्व होते हैं, ठीक है, जनरल के लिए रिजर्व होते हैं। तो जनरल में तो सभी लोग चुनाव लड़ सकते हैं, लेकिन एससी के लिए फिर एससी कम्युनिटी के ही स्पेसिफिक लोग ही लड़ सकते हैं, ठीक है। ओबीसी के लिए ओबीसी के लोग ही लड़ सकते हैं, एसटी के लिए एसटी के ही लोग, उसके कम्युनिटी से संबंधित लोग ही लड़ सकते हैं। उसकी बात यहाँ पे की जा रही है। तो इसमें आगे कहा जाता है कि राज्यसभा की सदस्यता के लिए योग्यता क्या-क्या योग्यता है। तो कोई व्यक्ति राज्यसभा में किसी राज्य या यूटी के प्रतिनिधित्व के रूप में चुने जाने के लिए तब तक योग्य नहीं है, यहाँ पे भी तब तक योग्य नहीं है जब तक कि वह किसी संसदीय निर्वाचन क्षेत्र के लिए निर्वाचक न हो, ठीक है। निर्वाचक होना बहुत ही जरूरी है। अयोग्यता क्या है? चुनाव अपराध हो, भ्रष्ट आचरण का दोषी पाया गया हो, किसी भी अपराध के लिए दोषी पाए जाने पर दो या अधिक वर्षों कैद हुई हुई, जैसे कि राहुल गांधी को भी कैद हो गई थी तो उनकी सदस्यता रद्द हो गई थी, फिर से उन्हें बहाल कर दिया गया, ठीक है, क्योंकि उनको जो सजा दी गई थी दो वर्षों से ज़्यादा दी गई थी।
विभिन्न समूहों के बीच शत्रुता को बढ़ावा देने के लिए दोष सिद्ध हो गया हो, समय के भीतर अपने चुनाव खर्च का लेखा जोखा जमा करने में विफल रहा हो, उसके बाद सरकारी ठेकों, कार्यों या फिर सेवाओं में रुचि होना, जैसे कि अभी वर्तमान में जो झारखंड के सीएम थे, ठीक है, उनको अरेस्ट कर लिया गया है यही कारणों से, ठीक है। और यदि भ्रष्टाचार या राज्य के प्रति निष्ठाहीन के कारण सरकारी सेवा से बर्खास्त कर दिया गया हो, ठीक है। उसके बाद यदि सती प्रथा, अस्पृश्यता जैसे मामलों में आप पर अगर कोई रिपोर्ट दर्ज की गई हो आदि जैसे सामाजिक अपराधों का अभ्यास करने और उनका प्रचार करने के लिए दंडित हुआ हो, ठीक है। उसके बाद चुनावी अपराध RPA Act 1951 के अंतर्गत क्या क्या है चुनावी अपराध, जैसे मतदाताओं को वोट देने या वोट न देने के लिए तथा उम्मीदवारों को नामांकन वापस लेने या न वापस लेने के लिए किसी प्रकार की संतुष्टि को भ्रष्ट आचरण माना जाता है। किसी चीज को लिए अगर फोर्स किया जा रहा है तो उसको एक भ्रष्ट आचरण माना जा रहा है। इसमें उम्मीदवारों या उनके चुनाव एजेंट द्वारा किसी चुनाव अधिकार के स्वतंत्र प्रयोग में कोई भी प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष हस्तक्षेप, जैसे पैसे दिए जा रहे हैं, ठीक है, वो कहीं ना कहीं इलीगल है, अगर पकड़ा जाएगा तो उस पर निश्चित कार्रवाई होगी। अपने धर्म, नस्ल, जाति, समुदाय या भाषा आदि के आधार पर वोट देने या वोट देने से परहेज करने की अपील करना, ठीक है। उसके बाद भारत के नागरिकों के विभिन्न वर्गों के बीच धर्म, नस्ल, जाति, समुदाय या भाषा के आधार पर शत्रुता या घृणा की भावनाओं को बढ़ावा देना, ठीक है। सती प्रथा या सती प्रथा का प्रचार या उनका महिमा मंडन करना, किसी भी उम्मीदवार के व्यक्तिगत चरित्र या आचरण के संबंध में किसी भी गलत तथ्य का प्रकाशन करना, किसी उम्मीदवार या उनके एजेंट या अन्य व्यक्ति द्वारा बूथ पर कब्जा करने का प्रयास करना और उस उम्मीदवार के चुनाव की संभावनाओं को आगे बढ़ाने के लिए सरकार की सेवा में किसी भी व्यक्ति से कोई सहायता प्राप्त करना। तो ये सारी चीजें जो है वो चुनावी अपराध है, ठीक है। उसके बाद चुनाव के खर्च से संबंधित भी कुछ प्रावधान दिए गए हैं RPA Act 1951 में, जिसमें धारा 77 के अनुसार कहा जाता है कि लोकसभा या किसी राज्य की विधानसभा के लिए चुनाव लड़ने वाले प्रत्येक उम्मीदवार को स्वयं या या अपने चुनाव एजेंट के माध्यम से सभी खर्चों का एक अलग और सही खाता रखना होगा, ठीक है, उसके या उसके चुनाव एजेंट द्वारा दिए गए या अधिकृत चुनाव के संबंध में, ठीक है। तो ये सारी चीजें जो है वो चुनाव खर्च को निर्धारित करेंगे RPA Act 1951 का धारा 77 के अनुसार। और राजनीतिक दलों से संबंधित क्या प्रावधान है, तो, तो राजनीतिक दल बनने के लिए प्रत्येक संघ या निकाय को इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के साथ पंजीकृत होना होगा, जिसका पंजीकरण के संबंध में निर्णय अंतिम होगा, ठीक है। ईसीआई का ही पंजीकरण के संबंध में निर्णय अंतिम होगा। और पंजीकृत राजनीतिक दल आगे चलकर राज्य दल या राष्ट्रीय दल के रूप में मान्यता प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है।
उसके बाद पंजीकृत राजनीतिक दल के नाम और पते में परिवर्तन की सूचना जो है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को दी जानी चाहिए। Election of election commission of India किसी पार्टी की मान्यता रद्द नहीं कर सकता। ये ध्यान रखिएगा कि चुनाव आयोग जो है वो किसी पार्टी की मान्यता रद्द नहीं कर सकता है। अब RPA act 1951 की धारा 126 भी बहुत महत्वपूर्ण है। इसमें कहा जाता है कि मतदान समाप्त होने या समाप्त होने से 48 घंटे पहले किसी निर्वाचन क्षेत्र में टेलीविजन या इसी तरह के उपकरण द्वारा किसी भी चुनावी मामले को प्रदर्शित करना प्रतिबंधित है। ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा, धारा 126 में बात की जा रही है। तो धारा 126 जो है वो प्रिंट मीडिया, समाचार पोर्टल और सोशल मीडिया पर लागू नहीं होता। ये भी ध्यान रखिएगा कि धारा 126 जो है वो प्रिंट मीडिया, न्यूज़पेपर, समाचार पोर्टल, ठीक है, या फिर सोशल मीडिया, इन चीजों पे लागू नहीं होता। धारा 126 ए उल्लिखित अवधि के दौरान एग्जिट पोल के संचालन और उसके परिणामों के प्रसार पर रोक लगाता है। ठीक है, उसके बाद आगे देख लेते हैं स्वैच्छिक योगदान क्या क्या है। तो इसमें कहा जाता है कि भारत के भीतर किसी भी व्यक्ति या कंपनी द्वारा स्वैच्छिक योगदान पंजीकृत राजनीतिक दल द्वारा स्वीकार किया जा सकता है। ठीक है, स्वैच्छिक योगदान, इसी सब कारण जो है अभी इलेक्टोरल बॉन्ड को अभी रद्द कर दिया गया है। कोई भी कंपनी किसी भी राजनीतिक दल को कितनी भी धनराशि दान कर सकती है। कंपनी पर इस तरह के दान की जानकारी अपने लाभ और हानि खाते में देने की कोई बाध्यता नहीं है। ठीक है, लेकिन वर्तमान समय में जो सुप्रीम कोर्ट है वो एसबीआई से 2019 से अभी तक जितने भी इलेक्टोरल बॉन्ड के माध्यम से दान दिए गए हैं उसको मांगा गया है। ठीक है, तो राजनीतिक दलों के लिए यह अनिवार्य है कि वे कि दो हजार रुपए से अधिक जितने भी धन प्राप्त होते हैं, दो हजार रुपए से अधिक, अगर उससे कम हुए तो कोई जरूरी नहीं है, तो दो हजार रुपए से अधिक प्राप्त दान जो है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को बताना होगा, उसका रिपोर्ट देना होगा। तो राजनीतिक दल जो है वो दो हजार रुपए से ज्यादा नगद चंदा नहीं ले सकते। ठीक है, अब राजनीतिक दल जो है वो विदेशी अंशदान अधिनियम 2010 के तहत परिभाषित विदेशी कंपनियों से योगदान स्वीकार करने के भी पात्र हैं 2010 के अधिनियम के बाद से। ठीक है, अब देख लेते हैं संपत्ति और देनदारी की क्या घोषणा है। तो चुनाव लड़ने वाले व्यक्ति को अपने आपराधिक रिकॉर्ड्स, संपत्ति और देनदारी और शैक्षणिक योग्यता की घोषणा करते हुए एक हलफनामा दाखिल करना होगा। निर्वाचन होने के बाद जो है वो सांसदों को लोकसभा अध्यक्ष और राज्यसभा के सभापति के पास संपत्ति और देनदारी की घोषणा दाखिल करनी होती। ये घोषणाएं जो होती है वो सांसदों को संसद में अपनी सीट लेने के 90 दिन के भीतर, ठीक है, सीट लेके उसके बाद 90 दिनों तक जो है ये देनदारी देनी होती है। ठीक है, अब अयोग्यता क्या क्या है? कुछ अपराधों के लिए दोष सिद्धि पर प्रतिनिधित्व की अयोग्यता। तो धारा आठ जो है वो कुछ अपराधों के लिए दोष सिद्धि पर प्रतिनिधित्व की अयोग्यता से संबंधित है, विभिन्न उपखंड शामिल है, ठीक है, जिसमें आठ एक में ये सारे दंड जो है निर्धारित किए गए हैं भारतीय दंड संहिता के, ठीक है, जिसमें जुर्माना ऐसी सजा की तारीख से छह साल की अवधि के लिए, ठीक है, तो ये सारी चीजें जो है वो दंड को निर्धारित किए गए हैं। उसके बाद आठ दो में किसी व्यक्ति को निम्नलिखित के उल्लंघन के लिए दोषी ठहराया जा सकता है, जैसे जमाखोरी या फिर मुनाफाखोरी की रोकथाम के लिए प्रदान करने वाला कोई भी कानून, भोजन या दवाओं में मिलावट से संबंधित कोई कानून, दहेज निषेध, ठीक है। उसके बाद किसी भी अपराध के लिए दोषी ठहराया जा सकता है अगर व्यक्ति कम से कम दो साल के लिए कारावास किया हो। उसी तरह एक और उपधारा है, धारा आठ का एक उपधारा चार है, ठीक है, उसको 2013 में सुप्रीम कोर्ट ने रद्द कर दिया था लिली थॉमस मामले में। तो इस उपधारा में दोषी सांसदों के लिए प्रावधान था कि अगर वे अपनी सजा के तीन महीने के भीतर अपील दायर करते हैं तो वे अपनी सीट बरकरार रख सकेंगे, जिसे अभी समाप्त कर दिया गया। तो 2013 में पटना उच्च न्यायालय ने भी न्याय या फिर पुलिस हिरासत में बंद व्यक्तियों को चुनाव लड़ने से रोक दिया था, ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा। उसी के बाद से लिली थॉमस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने इसे रद्द कर दिया। अब क्या क्या संशोधन किए गए हैं, तो धारा 126 ए, ठीक है, जिसमें प्रिंट मीडिया में प्रचार नहीं किया जा सकता था, सोशल मीडिया पे जो है वो उस धारा के अंडर नहीं आता था, तो इसी में कुछ संशोधन किए गए हैं। धारा 126 ए को शामिल करने से चुनाव समाप्त होने तक एग्जिट पोल प्रकाशित करने पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। उसके बाद धारा आठ चार जो है, जो दोषी सांसदों विधायकों को शिकायत दर्ज करके चुनाव में खड़े होने की अनुमति देती थी, निरस्त कर दिया गया है, ठीक है। जितने भी शिकायत दर्ज हैं अगर सांसद या विधायक, तो अब उनको नहीं दिया जाएगा चुनाव लड़ने का अवसर। तो यह राजनीति को अपराध मुक्त करने की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम है। उसके बाद धारा बासठ दो का सम्मिलित होना, जो किसी व्यक्ति को हिरासत के बाद चुनाव लड़ने की अनुमति देता है, क्योंकि उनका नाम जो है वो मतदाता सूची में शामिल होने के कारण वह अब मतदाता नहीं रह जाता है, ठीक है। इसलिए हालिया संशोधन में आरपीए की धारा 20 ए शामिल है, जो एनआरआई, जितने भी एनआरआई होते हैं उनको वर्तमान निवास से डाक के द्वारा, ठीक है, पोस्टल के द्वारा अपना वोट देने का अधिकार है, ठीक, डाक मतपत्र प्रणाली के माध्यम से मतदान करने की अनुमति देता है। तो सुप्रीम कोर्ट ने चुनाव आयोग से नोट बटन लागू करने का, ठीक है, नोटा, जो कि नॉन ऑफ द एबव कहा जाता है, मतलब कि कोई भी मेरे अनुसार से सही नहीं है। तो अब मतदाता चुनाव का बहिष्कार करने के बजाय अस्वीकार करने के अपने अधिकार का प्रयोग कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन इससे कोई फायदा भी नहीं है। अभी, अभी तक भारतीय इलेक्शन जो का सिस्टम है उसमें नोटा का बहुत ज़्यादा फायदा नहीं है। अगर 60% लोग भी नोटा दे देते हैं तो जो 40% वोटिंग हुई है उसी में से सही प्रतिनिधित्व चुन दिया जाएगा, ठीक है। 60% का वोट का कोई वैल्यू ही नहीं होगा।
तो चुनौतियां क्या क्या हैं RPA act में? तो गलत खुलासा किया जाता है बहुत बार, तो राजनीति का नौकरशाहीकरण, ठीक है। उसके बाद इलेक्शन कमीशन की दोहरी जिम्मेदारी हो जाती है, सरकारी मशीनरियों का दुरुपयोग किया जाता है बहुत बार, ठीक है। तो इन्हीं कारणों से इसमें राइटर के द्वारा जो है आगे का रास्ता में क्या सुझाव दिया जाता है, तो ओपिनियन पोल पर प्रतिबंध जो लगा दिया गया है, ठीक है। आरपीए उन्नीस सौ इक्यावन में किए गए संशोधन द्वारा एग्जिट पोल के परिणामों को आयोजित करने और प्रकाशित करने पर प्रतिबंध लगा दिया है। जनमत सर्वेक्षण पर भी इसी तरह का निषेध या प्रतिबंध होना चाहिए, क्योंकि कई हेर फेर किए गए जनमत सर्वेक्षण मतदान पैटर्न को भी प्रभावित करता है। झूठी घोषणा को अपराध माना जाना चाहिए। ईसीआई का जो दोहरा जिम्मेदारी है उसमें स्वतंत्र होना चाहिए। और उसके बाद वैध मतदाताओं को सूची से हटाना, मतलब कि संसद को वैध मतदाताओं को मतदाता सूची से हटाने की गंभीर समस्या से निपटने के लिए एक कानून पारित किया जाना चाहिए, क्योंकि दूर दराज के गांव में रहने वाले निरक्षर मतदाता जो है वो मतदाता सूची के लिए प्रकाशन पर नजर नहीं रख पाते हैं, इसी कारण जो है वो मतदान नहीं दे पाते हैं। तो चुनाव का राज्य वित्त पोषण, चुनाव में धन की भूमिका को कम करने के लिए चुनाव के राज्य वित्त पोषण के प्रावधान किए जाने चाहिए, ठीक है। अब देख लेते हैं कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस। तो पहला क्वेश्चन है, हमने ब्रिटिश मॉडल पर आधारित संसदीय लोकतंत्र को अपनाया है, लेकिन हमारा जो मॉडल है उस मॉडल से कैसे भिन्न है, ठीक है। ये जो है यूपीएससी के 2021 के पीटी में ये सवाल आया था कि ब्रिटिश मॉडल और भारतीय संसदीय मॉडल दोनों में कैसे डिफरेंस है। तो पहला स्टेटमेंट है, जहां तक कानून का सवाल है, ब्रिटिश संसद जो है वो सर्वोच्च या संप्रभु है, लेकिन भारत में कानून बनाने की संसद की शक्ति सीमित है। सही बात है। भारत में जो है वो संसद के किसी अधिनियम में संशोधन की संवैधानिकता से संबंधित मामलों को सर्वोच्च न्यायालय द्वारा संविधान पीठ को भेजा जाता है। तो क्या हो जाएगा इसका सही उत्तर? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोनों सही है, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। लाफिंग गल ये पक्षी है, ठीक है, माइग्रेटेड बर्ड है। लाफिंग गल के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। तो पहला स्टेटमेंट है, लाफिंग गल जो होता है वो उत्तरी अमेरिका का एक प्रवासी पक्षी है, सही है। हाल ही में इसे भारत में पहली बार देश के उत्तर पूर्वी हिस्से में देखा गया था, ये केरल में देखा गया था, ठीक है। उसके बाद अपनी अनोखी हंसी जैसी आवाजों के कारण इसे लाफिंग गल के नाम से जाना जाता है। तो ये दोनों सही है, तो दो कथन इसमें सही हो जाएंगे, ठीक है। इसमें देख सकते हैं ये जो है वो एक पक्षी है, लाफिंग गल जो है उत्तरी अमेरिका का एक प्रवासी पक्षी है। देश में पहली बार कासरगोड जिले जो कि केरल में है के चित्तारी मुहाने पर देखा गया था। यह पक्षी जो अपनी अनोखी हंसी जैसी आवाजों के लिए जानी जाती है, ठीक है। तो पक्षी का ऊपरी हिस्सा जो होता है वो काला, पैर काले, लंबी झुकी हुई चोंच और सिर के पिछले हिस्से पर गहरा धब्बा होता है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, वन अधिकार अधिनियम F R A forest right act के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो पहला स्टेटमेंट है, वन अधिकार अधिनियम जो है वो आदिवासी समुदायों और वन निवास नागरिकों को पीढ़ियों से कब्जा की गई वन भूमि पर कानूनी अधिकार का दावा करने में सक्षम बनाता है। दूसरा स्टेटमेंट है, यह ग्राम सभाओं या ग्राम परिषदों को यह निर्णय लेने का अधिकार देता है कि उनकी वन भूमि का सर्वोत्तम उपयोग कैसे किया जा सकता है। तीसरा जो स्टेटमेंट है, गैर वाणिकी उपयोग के लिए वन भूमि के किसी भी स्थानांतरण के लिए ग्राम सभा की सहमति की आवश्यकता नहीं है। तो क्या हो जाएगा इसका सही उत्तर? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा केवल दो स्टेटमेंट सही है, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा, जो तीसरा स्टेटमेंट है ये गलत है कि ग्राम सभाओं या फिर ग्राम परिषदों को यह निर्णय लेने का अधिकार देता है कि उनकी वन भूमि का सर्वोत्तम उपयोग कैसे किया जाता है और गैर वाणिकी उपयोग के लिए वन भूमि के किसी भी स्थानांतरण के लिए अब उनकी सहमति जो है वो बहुत ही आवश्यक है एफ आर ए एक्ट के अनुसार, ठीक है। इसलिए पहला और दूसरा स्टेटमेंट सही है, लेकिन तीसरा गलत है। अगला क्वेश्चन है इलेक्ट्रॉनिक मृदा, ये ध्यान रखिएगा ई सॉइल भी कहा जाता है, इसलिए ये महत्वपूर्ण हो जाता है। इसके संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो पहला स्टेटमेंट है ई सॉइल एक विद्युत प्रवाहकीय विकास सबस्ट्रेट है जो सेलुलोज और एक प्रवाहकीय पॉलीमर से प्राप्त होता है। दूसरा स्टेटमेंट है सॉइल पौधे की जड़ों को विद्युत रूप से उत्तेजित करने के काम करता है। तीसरा जो स्टेटमेंट है यह हाइड्रोपोनिक्स के साथ संगत नहीं है। क्या हो जाएगा इसका सही उत्तर? तो इसका सही उत्तर जो हो जाएगा यहाँ पे दो स्टेटमेंट जो है वो सही है। इसके बारे में कुछ चीजें जान लेते हैं। तो शोधकर्ताओं ने हाइड्रोपोनिक्स में इलेक्ट्रॉनिक मिट्टी पर एक अभूतपूर्व अध्ययन किया जो सस्टेनेबल शहरी कृषि, ठीक है, जो टिकाऊ शहरी कृषि और खाद्य सुरक्षा की क्षमता की पेशकश है। तो ई सॉइल एक विद्युत प्रवाहकीय विकास सबस्ट्रेट है जो सेलुलोज और एक प्रवाहकीय पॉलीमर से प्राप्त होता है। तो ये ध्यान रखिएगा, यह स्टेटमेंट सही हो जाएगा। और यह कम शक्ति के साथ पौधे की जड़ों और विकास, ठीक है, बहुत कम एनर्जी उपयोग करता है और पौधे की जड़ों और विकास के वातावरण को उत्तेजित करता है और पारंपरिक तरीकों के लिए एक सुरक्षित और पर्यावरण के अनुकूल विकल्प प्रदान करता है। तो सॉइल पौधे की जड़ों को विद्युत रूप से उत्तेजित करने का काम करता है, यह भी स्टेटमेंट सही है। यह प्रभावी और टिकाऊ विकास को बढ़ावा देता है, उन फसलों की श्रृंखला का विस्तार करता है जिन्हें हाइड्रोपोनिक तरीके से उगाया जा सके, ठीक है। इसलिए तीसरा स्टेटमेंट में क्या लिखा गया था कि हाइड्रोपोनिक के साथ इसकी अनुकूलनशीलता है, और यहाँ पे लिखा गया था यह संगत नहीं है, इसलिए तीसरा स्टेटमेंट गलत हो गया, ठीक है। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो अगला क्वेश्चन है नंदन कानन प्राणी उद्यान के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। तो पहला स्टेटमेंट है इसे World Association of Zoos and Aquarium, इसी को कहा जाता है वाजा, ठीक है, World Association of Zoos and Aquarium जो जलीय जीव रहते हैं, में शामिल होने वाला भारत का पहला चिड़ियाघर होने का गौरव प्राप्त किया है। नाम याद रखिएगा, नंदन कानन। दूसरा स्टेटमेंट है यह भारतीय पैंगोलिन और सफेद बाहों के प्रजनन के लिए पहचाना जाता है। तीसरा स्टेटमेंट है यह जो उद्यान है यह उड़ीसा में स्थित है। क्या हो जाएगा इसका सही उत्तर? तो यहाँ पे तीनों स्टेटमेंट सही हो जाएगा, ठीक है। तो ये थे आज के The Hindu के कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल। The Hindu के कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल तो आज ज़्यादा थे ही नहीं, मेनली जो है हम लोगों ने RPA act को अच्छे तरीके से पढ़ा, ठीक है, 1950 और 1951, ठीक है। तो इसको ध्यान रखिएगा, इसके महत्वपूर्ण पॉइंट को बहुत बार रिवाइज करिए क्योंकि इससे लगातार सवाल बनते हैं और अभी चुनाव का समय है इसलिए RPA act बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है, ठीक है। परिसीमन की लगातार बात होती रहती है, तो इसलिए बहुत ही महत्वपूर्ण है RPA act, आप लोग ध्यान से पढ़िएगा, इसको नोट डाउन करिएगा। और इसका पीडीएफ जो है मेरे टेलीग्राम के चैनल में है और इसका जो लिंक है वो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। और कैसा लगा मेरा ये पांच क्वेश्चन प्लीज मुझे कमेंट करके बताएं और मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.